सश्रीकाल प्यारे विद्यार थियो बेटे जीवें के तानु सब नुँ पता है कि आसी इस करोना दे पीरियट दे दोरान अपने करतों ही वीडियोज बनाके तोड़े सिलेबस दे कम नुपूरा कर रहे हैं पिछे तुसी माक्सवाद दे उते चार वीडियोज देखियां आज जसी एक होर नवी विचारता रदिगाल करांगे उदारवाद लिबरलिजम लिबरलिजम दे उते जो तुसी होन वीडियोज देखोंगे ओ बच्चे ना सिरफ प्लस टू दे बच्चेयां दे लही है बलकि जेडे तो डे ब्रदर सिस्टर हाईर क्लासिस दे विचे बीए कर रहे ने या में कर रहे ने उना बच्चेयां वल्लों भी काफी रिक्वेस्ट आई सी इस करके यह जो लेसन मैं करवा रही है वैटे यह थोड़ा जया हाई स्टेंडर्ड या कह सकते हैं अपर क्लासिस दे स्टूडेंस दे लही भी है प्लस टू दे लेवल ते देख्या जावे था यह बहुत ही इंपॉर्टेंट चेप्टर मन सकते हैं असी इसनों बहुत इजी चेप्टर है बट बहुत इंपॉर्टेंट है सो लेसन चुरू करन तो पहला मैं एक बार फिर तोने रिक्वेस्ट करांगी के तुसी सारे चैनल नूँ सब्सक्राइब करो जिस साथ तक हो सकता है वीडियोज नूँ लाइक करो क्योंकि जदो तुसी वीडियोज नूँ लाइक करते हो अच्छे कमेंट देनने होता हो देनाल में नूभी होंसला मिलदा है सो मेरी पूरी कोशिश होएगी के चैप्टर होडी होडी समझा के उस तरी केनाल कराया जावे कि तो अनूँ पूरी तरह समझ आ जाना चाहिदा है सो हूँ असी पेट्चे चैप्टर शिरू करांगे अज दा जो साथा चैप्टर है ओ है लिबरलिजम उदारवाद इसनों जैसी शब्दी अर्था तो देखिए ता लातीनी पाशादा लेटिन पाशादा एक शब्द है लिबरलिस की वर्ड है वेटे लिबरलिस तुसी इनू पंजाबी दे विच नोट कर सकते हो के उदारवाद नू अंग्रेजी दे विच असी लिबरलिसम केंदे हा अते इह शब्द लिबरलिसम लेटिन पाशा दे शब्द लिबरलिस्तो बनेया है लिबरलिस्ता अर्थ है फ्री मेन Free man means अजाद आदमी, सुतंतर व्यक्ति, उह व्यक्ति जो पूरी तरह सुतंतर होवे, जिस्ते उत्ते कोई पाबंदिया ना हो, जिस्ते उत्ते कोई रोक टोक ना होवे, उसनों पूरी अजाद्धी होवे, अजेहे व्यक्ति नों लेटिन पाशादे विच लिबरलिस किहा गय जाए, जो जदो मुष्य लेसन शुरू ही कर रहे हैं, या मैं तो अनू शब्दी अर्थी दस्याएं, एठो ही बेटे तानू एक गल कलियर हो जानी चाहिए दी है, कि जिस तरह सी माक्स बाद किता सी, माक्स बाद वी तानू याद है, मैं तान दस्या सी, कि काल माक्स ती सा पारी फिलोसफी ता न दे द्वाले कुम दी सी ठीक इसे तरीके देनाल उदारवाद एक ऐसी विचारता रहा है जो व्यक्ती दी सुतंतरता ते जोर दिन्दी है जो एक सुतंतर व्यक्ती दी गल कर दी है सो ता नू याद रखना है कि बिल्कुल तुसी कल नू बच्चे कोई इंटर्व्यू देने हो कोई competitive exam देने हो ता उदे विच ता नू इदे ना-related कदे भी कोई question पुछे आजावे ता नू पता होना चाहिदा है कि जो एक विचारता रहा है इदा basic की है किस गल ते खड़ी है सो उदारवाद तुसी याद रखना है बच्चे उदारवाद एक ऐसी विचारता रहा है जो व्यक्ती दी सुतंतर ता ते जो दिन दी है जो व्यक्ती नू पूरी तरह सुतंतर बनाँदी है मार्क्सवाद नाल कंपेर करके वेटे में नालो नालो नाल दसी जा रही है दूसरी गाल असी गाल करांगे के जिस तरीके दे नाल विचारता रहा या वाद की हुंदा है मैं तो नू मार्क्स वाद दे शुरू विच वीद असी के एक खास किसम दी सोचनी नू एक खास किसम दे विचारां दे इकठनू असी वाद दा नाम देने हा सो दुनिया दे विच किसे दे विचार किसे नल नहीं मिल दे बहुत लोग का दे विचार इक गल दे बारे विच अलागला गुंदे हन जदो सांजे विचारावाडे लोग इकठे होके इकोज ही गल कर दे हन ता ओह एक तरीके दा की बन जन्दा है वाद बन जन्दा है जिस तरह दिया पापा रद्धी अजादी दिगाल करिये तसादे कुल दो तरीके दे दे दल सी गरम दल नरम दल कुछ अजेहे दल सी जो एक एंदे सन के पारत वीच अग्रेजानों कड़ना है उदली किसे भी साधनानों करांतिकारी साधनानों वर्तना पैसकता है वो गरम दल सी उनना दे विचार एक को जेहे सन दूसरे पासे महातमा गंधी जीदा नरम दाल सी जो किसे भी हिंसक साधन या क्रांतिकरी साधना दे हक विच नहीं सी सो इसे तरीके दिनाल कई लोग समझ देने की राज विच चेंज खौड़ी-े लियानी चाही है कई केंदेने के चेंज इकड़ अनी चाही है कुछ चांदेने चेंज करन देले शांती पुरन साधनान उबरते आजावे। पाव हरे एक दी जे सोचनी है बचे ओ अलग अलग हुंदी है। जदो इको जही सोचनी वाड़े गुनुख इकठे हो जन देहन, जदो ओ कोई खास विचारता रहा दिन देहन। ता उसनों वाद दा नाम देता जानदा है तो आसी एकवरी फिर अपड़े लेसन दे उते वापिस आ रहे हैं इस लेसन दे विच बच्चे मैं कोशिश किती है कि मैक्सिमम हेडिंग्स, डेफिनेशन्स, इंग्लिश मेडियम दे विची दमा उदा रीजन है कि मेरे कोल बहुत बच्चियां दे फोन आ रहे ने कि मैं इंग्लिश मेडियम दा मेटीरियल पे जया जावे सो नाल नाल में तो आनू पंजाबी वर्जन भी दसांगी तां जो साथे इंग्लिश मेडियम वाड़े स्टूडेंट्स, नालाल पंजाबी मेडियम दोनों हे कवर कर सकांगा उनसी एकवरी फेर मैं वापस आ रही हैं असी साथा आज़दा लेसन फेर मैं दास रही हैं उदारवाद है उदारवाद नू अंग्रेजी दे विच लिबरलिजम कहनदे हन एहे लातिनी पाशा दे शाबद लिबरलिस्तों बनेया है तुसी पंजाब बीच लिख सकते हो लिबरलिस्ता अर्थ है सुतंतर व्यक्ति फ्री मैन और जेहा व्यक्ति जीदे उत्ते कोई र करने असी सब्तों पहले उदारवाद दे सिद्वाजनतों दिगाल कर आंगी सिद्वाद लिचारक उदार्वाद नू लेके चाल रहे ने वहा वहा वा किस बेस्त परल्ब मैं तो नंतर सना चांप करियों कि सिख्थिग्रम गांधीजम, माक्सिजम, जी आपा सिखतरम दी गाल करिए, सिखवाद दी गाल करिए, ता तुछे देखो कि किसे गुरु साहब ने लंगर दी परथा चलाई, कोई होर गुरु साहब आए, उन्हा ने पंगत दी परथा चलाई, किसे गुरु साहब ने शक्ती दी गाल किती, क गुर्णानक देव जी ने किर्थ करो दी गाल किती वंड चको दी गाल किती इस तरीके देना जे हुं सानु आज कोई कहे कि सिखत रम्दे सिदांत दस्सों केड़े केड़े हनु गुर्गोवी सिंग जी ने अम्रेश काया खाल साब नाया सो जे असी सिखत रम्दे सिदांत दे गाल करिये ता उदे विच्चो सारियां ही गल्ला आउन गियां जो सानु दस गुरूशा सहेवान दी देन हन। असी कमांगे सिखत रम्दे सिदांत दे विच कीरत करना, वंड चकड़ा, अमरत नू तारन करना, लंगर्दी प्रथाद कर करनी सेवा टिक है सबर बलिदान इस सब शिकतर्म दे सिधांत ने मिज औओ सिधांत ने जिना ते स्थ करांगे तरह किडि थेरी स्ने केड़े सिधांत ने जिना ते उदारवाद खड़ा है उदे विछवचे पहली सब तो वरड़ी थेरी है गीए equality and freedom कि उदारवाद एक ऐसा सिदान्त है जो equality समानता दीकल करता है ब्राबरी करता है एसी फ्रीडम करता है अजादी करता है पाव क्योंकि तुस्षी शब्दी अर्थ देख्या है उज्ची असी पक्षों तार में पक्षों अजादी देना अते सारे मनुखा नो बराबर समझना सबनू सनमान देना ये उदारवाद दा पहला सिदान्थ है दूसरी गाल है रेप्रिजेंटेटीव इंसिट्वीशन्स प्रतिनिती संस्थामा जेड़ बचे उदारवाद है उदी दूसरा ब संस्थामा जिदे विचि लोक अपने ऊते राज करनवाडे प्रतिनितनो आप छोन दे हं वो पारलिमेंट हो सक दी है व विदान पालिका हो सक दी है कोई भी ऊ UX ताव्धार लोक कांदे कोल हो अगली गाल है गिया बचे पब्लिक वेलफेर लोक पलाई तीसरा जी अपा उदारवाद दी गाल करिये ता उदारवाद दा तीसरा मुख असूल की है कि एह लोकां दी पलाई दे निर्वर करदा है मीज उदारवाद की चौन्दा है कि अजेहा राज होवे जिस विच लोकां दी वद तो वद पलाई होवे पलाई कदो होएगी जदो लोक खुश होणगे कदो खुश होणगे जदो लोका नुस्त अंतरता मिलेगी जदो लोकां दी पलाई दी गाल करना उदारवाद दा सिदान्त है चौथा सिदान्त है बचे डी सेंट्रलाईजेशन ओफ पावर एंड वेल्थ शक्ती अते दौलत दा विकेंद्री करन ए शबत तुसी त्यान नल देखो विकेंद्री करन दो अखर ने बचे याद रखड़ा एक हुन्दा है केंद्री करन सेंट्रलाईजेशन एक हुन्दा है वी केंद्री करन डी सेंट्रलाईजेशन केंद्री करन जेनुआ पैस्तरा कर दिये केंद्री करन दा अर्थ हुन्दा है एक था जमा होना एको कोल होना मानने लो शक्ति किसे एक बंदे कोल ही है शक्ति कॉम्मुनिस्ट पार्टी कोल ही है शक्ति एक डल कोल ही है तासी की कमांगे केंदर कोल ही शक्ति है केंदरी करण केंदरी करण मैंने एक जगा एकठा होना वी केंदरी करण मेंने वंडेया होना इन्हों शब्द नों सौखा कर लो वी केंदरी करण मेंने वंडेया होना सो उदारवाद की चौनता है कि जो देश दी शक्ती है चाहिए ओ शक्त राजनेतिक शक्ती है चाहिए देश दा आर्थिकता नहें ओ कुछ को लोकां कोल कठाना होवे बलकि वी केंद्री करन मेंने वंडिया होवे डी सेंटरलाइजेशन वंडिया होना क्योंकि जे शक्ती किसे इक कोल हुंदी है या कुछ को व्यक्तियां कोल हुंदी है ता ओ अपनी मनमर्जी कर सकते हैं इसे तरह जे तन कुछ कुछ लोकां कोल होएगा ता ओह कुछ लोक बहुत अमीर होणगे बाकी बहुत गरीब होणगे अमीर लोक अपनी मनमर्जी कर सकते हन तन दी दुरवर्तों कर सकते हन सो एह उदारवाद दा असूल है कि उदारवाद चौन्दा है कि देश विच शक्ती अते तन दोनों ही वंडे होने चाहिदे हन अगली गल करांगे minimum interference of state राजदा कटो कट दखल अंदाजी राजदी कटो कट दखल अंदाजी बैटे उदारवाद एक ऐसी विचारता रहा है जो ए मन्दी है कि राज नू मनुख दे कम्मा विच कट तो कट दखल देना चाहिदा है देखो ये राजदी विचार है ये बहुत important है बच्चे ये तो अनुए दे होते individual question वी आजन्दा है कि उदारवादियां दे राजदी की विचार हन कि राजदी शक्ती जो है नू किते ना किते कटाउं दी है इस करके उदारवादी इस चीज़नों मन दे हन कि राजदी कट तो कट मनुख दे आर्थिक कम्मा विच दखल देना चाहिदा है बच्चे मैं तो अनू दारवाद दे सिधा अंद करा रही हैं एक में टिप जरूर तो अनू दवांगी कि मान लो देखो एक चीज हुन दिये कताबा विच्चो रटा लगा लेडा या तुसी कापियां दे लिख लेया तुसी रटा लगा लेया दूसरी चीज हुन दिये उस चीज नू ते अनल समझ लेना उन तुसी मेरी काल याद रखना तो अनू उदारवाद उते कोई वी क्वश्चन आजे तो अनू जे बेसिक पता है ए जो मैं उदारवाद दे नियम दास रही हैं ए तो अड़े प्लस टू दे विच अग्गे असी जदो चेप्टर करांगे एही वड़ा चेप्टर इदे विच असी करांगे पुरातन उदारवाद नमा उदारवाद उदारवाद दे दो रूप करांगे पुराना उदारवाद नमा उदारवाद फिर पुराने आते नमे उदार्वाद वीच अंतर करांगे पर बेसिक चीज गी है के उदार्वाद दे तो आनु कोई भी question आज़ै नमे उदार्वाद दे सिधा अंता जान पुराणे उदारवाद दे सिदा आंता जान जो तो अनू अक्सर पेपर चांदेने तो अनू बेसिक पता होना चाहिदा है जेडियां गल्ला के राज मनुख दे विच का तोकाट दखल अंदाजी दवे उदारवाद मनुख दी सुतंतरता देवते जोर दिन्दा है उदारवाद मनुख दी खुशी दे जोर दिन्दा है उदारवाद चौन्दा है कि लोग तंतर होवे उदारवाद चौन्दा है प्रतिनी दी संस्थामा होन उदारवाद चौन्दा है सारी शक्ती लोकाँ दे हत विच होवे लोकाँ दा वद तो वद पला होवे ये बच्चे ऐसे कुछ इक थेरी नियम ने सिदान्त ने जेड़े के तो अड़े नमे उदारवाद विच भी आउनगे पुराने उदारवाद विच भी आउनगे जदो असी अगले लेसन नूँ अग्गे चलावांगे सेकिंड थर्ड वीडियो करांगे तुसी देखड़ा तुसी सुचोंगे मैं बार बार उगी गलार रिपीट कर रहे हैं रिपीट इस करके होनगी हैं क्योंकि एही सिदांत ने जेड़े बच्चे बार बार नमे अते पुराणे उदारवाद विच आउनदे हैं सो तो अनू पता होना चाहिए जिवे के मेरा एक स्टूडेंट होनदा सी मैंने यादा एक दो साल पहला ही ओ बहुत लेट उन्हें प्लस टूच बड़ा लेट मेरे को सब्टमबर अक्टूबर दे में हिन्नेच बच्चे वाया ते उदे को लेंना टाइम भी निसीगा कि उ सारा से लेए बस चंगी तरह कर सके अनू हरेक लेसंदा में इसनस पता हुंदा सी नचोड़ पता हुंदा सी है ज्ये कई वार मैं उसनों पुछ लेंदी सार्क की है तो उन्हें मैंनु करना मेडम जी ओ जड़े पारत दे नाल देश लगदेने जी ग्वंडी राज उन्हा ने जो संगठन बनाया होया ओ सार्क है कैंड तो मेरा मतलब यह है कि तो अन्हों लेसन दन चोड़ पता होना चाहिए किस लेसन है कि यह उदारवाद दे इंड विजुविलिजम व्यक्ति वाद वबाद विolic na Venet बहुत IMPORTNPoink है कुझ भी द्वानता यह केंदेने की उदारवाद की है और व्यक्ति वाद दाही दूज्या नाम होई इंडिवीजुवरिजम वियक्ति वाद व्यक्ति व्यक्ति वाद ऑकने वदारवाद की है व्यक्ति वाद दाही दूसरा नाम है ए पॉइंट जरा तुसी मेरतो चंगी तरह समझो व्यक्ति वाद की है व्यक्ति वाद में एक विचारता रहा है जो व्यक्ति दे जोर देंदी है किस दे जोर देंदी है व्यक्ति दे जोर देंदी है उन्हादा ये विचार है कि राज ज है दफाल दी थेरी से कई वदवान मंदे नहीं नहीं राज इंपोर्टंट है उन्स देख्यागे, ये अपएनू कोल पुछे के मनुखी शरीर इंपॉर्टन्ट है, के मनुख़ दे अंग इंपॉर्टन्ट ने देखो, शरीर की है, शरीर दी अपनी कोई होंद नहीं curiosity, किस दो मिलके बढ़ें है, अंगा दो मिलके बढ़ें है इसे तरीके दना राज की है, राज दी कोई होंद नहीं राज किस तो मिलके बढ़े है, मनुखा तो मिलके बढ़े है फुर जादा इंपोर्टन्ट की है, राज जादा इंपोर्टन्ट है या मनुख जादा इंपोर्टन्ट ने सो व्यक्तिवाद केंदे नहीं मनुख ज्यादा इंपोर्टेंट ने कई विद्वान की मन देने कि नहीं राज ज्यादा इंपोर्टेंट है मनुखा नू राज दे उत्तो कुर्बान किता जा सकता है फॉर एक्जांपल कि मन लो साड़े श्रीर दे विच लत विच किसे बंदे वे गोड़ी वाज जन दिये तो डॉक्टर को दो आप्शन्स ने जाता हो उस दी लत कट दे जहर फैली होई लत या कि ये बंदे नू छाट देन सारी बोडी जहर फैल जे ते बंदा मर जे तो उस ह आवर के कई वर की हमदा है कुझ कुम मनुक्खानू सजा देनी पैन्दी है कुझकु मनुखानू कुट्वान करना पैन्दा है कि दे लई राज दे मंदे सोUND विक्ति combat आडोगी चाहने опыт ँचा है राज सादन है राजदा कम है व्यक्तियानों खुश करना इस करके जो उदारवादी ने ओवी काफी हद तक व्यक्तिवाद देनाल मेल खंदे हन अगली गल है ग्रेजुल चेंजीज एकॉर्डिंग टुदी डेमोक्रेटिक वे लोकतंतरी त्रिक्या अनसार होडी होडी है पर कित्दा होवे होली होवे एकदम विद्रो करन दी लोड ना पवे करांती दी लोड ना पवे होली होडी चेंजीज होन केडे त्रिके नाल होन डेमोक्रेटिक वे दे नाल डेमोक्रेटिक वे मैंने लोकतंतरी त्रिका लोकतंतरी त्रिका मेंस शक्ती लोकां दे हत्व जिमें लोग चौन होड़ी होड़ी समाज दे विच लोकां दी इच्छा दे अनुसार चेंजिस कितिया जानिया चाहिदिया हन। वेरी वेरिए इंपोर्टन पॉइंट उदारवादी की मंदेहन के हर व्यक्तिनु लिबर्टी तु धिंग सोचन दिया जादी होड़ी है andieur कला सोचना ही नहीं बंदा जो सोच दा है ओ प्रगट कर सके एक्स्प्रेस कर सके अपने विचार प्रगटावी सके अते राजनेती क जाती राजनेति का जा दीच बच्चे तुसी प्लस वन किती है सारा कुछ आंदा है वोट पौन दादिकार होवे चोन लड़ंदा दिकार होवे सरकार दे गलत कमा दे बुलन दा अधिकार होए कोई संग या सबा बनाऊं दा अधिकार होए अपने विचार प्रग्टोन दा अधिकार होए अखवारा दा अधिकार होए रेडियो टेलिवीजन दी सुतंतरता हुए मनुख जो सोचदा है विरोधी पार्टीयां होन सरकार दे खलाफ बुलन दादिकार होए तुसी आर्टिकल्स लिख सकते हो तुसी पाशन दे सकते हो तुसी विचार प्रगटा सकते हो एन्नी सारी अजाद्धी कौन दिन्दा है उदारवा दिन्दाए हो केंदे कि जे मनुख सुतंतर ता ही होया ना बैटे सुतंतर मनुख कद होया जदो अपनी अजादी देनाल सोच भी सकता है ते विचार प्रगटा भी सकता है तो यह बहुत ही इपॉटेंट पॉइंट है अगे है पेटे पॉइंट फेथिन डेमोक्रेसी लोकतंतर विच विश्वाश बचे ए उदारवाद दा अगला सिदांत है कि जो उदारवादी ने ओ लोकतंतर दे विच विश्वाश करनेगे हुन तो अनु याद आगया होएगा प्लस वान नु याद करो लोकतंतर डेमोक्रेसी केडा शाशन सी जे अपाई दा शब्दी अखर देखिए डेमोस प्लस क्रेसी या डेमोस प्लस क्रेटिया डेमोस ता अर्थ हुन दा है परजा क्रेसी दा मतलब क्रेटिया दा मतलब हु परवा शादिती सी तो अनुवियाद होएगा डेमोक्रिसी इस दा गॉवर्मेंट ओफ दा पीपल फॉर दा पीपल बाए दा पीपल लोकतंतर लोकां भी लोकां लई यते लोकां रही चुनी होई सरकार है सो जेडे उदारवादी ने ओ डेमोक्रिसी इच विश्वाश रख देने ओ डिक्टेटरशिप तानाशाही विच नी रख दे ओ राजे दे राज विच नी रख दे ओ इक पार्टी दे कोल शाषन होवे उदे विच विश्वाश नी रख दे ओकी केंदेने के सारी शक्ती की द अनुत्या अनल देख्या होए तो अड़ी पस्तावना देविचे सुतंतरता समानता पाई चारा बोलन दा अधिकार सोचन दा अधिकार लोगतंतर इस सारिया चीजना साड़े पार देश्विदान देविच पाईया जान दिया हन सो ए अगले विचार है गेने कि उदारवादी सोचन दिया जादी देने मनुखनू प्रगट करन दिया जादी देने राजनेतिका जादी देन दे हाक विच ने ओ लोगतंतर दे हाक विच है ओ ताना शाही दे या जबरदस्ती राज दे या राजे दे राज दे या किसे गलत राज दे हक विच नहीं हन अगली एक वरी फेर बेटे बेतान रिपीट कर दे होंगी कि थेरीज ओफ लिबरलिजम एक्वैलिटी एंड फ्रीडम दूसरी चीज के उदारवादी प्रतिनीदी संस्थामा दे हक विच हन तीसरी चीज के लोकां दा वद तो वद लोकां दा पला करना चांदे हन छोथी चीज के देश विच शक्ति वी बंडी होवे आते देश दातान वी बंडिया होणा चाहिदा है राज नू मनुख देकमा विच कट तो कट दखल देना चाहिदा है ए व्यक्ति वाद दे हक विच हन ए व्यक्ति नू उदेश मन दे हन राज नू साधन मन दे हन व्यक्ति इना लई बहुत इंपोर्टन्ट है अगली गाल उदारवादी चौन दे हन के देश विचे चेंजिस होन होली होली होन ते ए लोकां द सब्सक्राइब नागरिक नों सोचन दी विचार प्रग्टाउन दी हर एक तरीके दी राजनिती का जादी दिती जावे अते एह पूरी तरह लोगतंतर दे विश्वाशक दे हन अते लोगतंतर दे हक विच हन उन बच्चे इना सारियां चीज्जानु जे अपाते आमनल देख पिए और पूरी अबड़ी सज्वाश्वा सबसंतर देह सब्सक्राइब नक्सिंप्राइब आशिक vrij Instrphy याद रता नाट स्पोछ फ попробिशा से लिए केड़ी विचार्पन सबद्सक्राइब सुतंतरता समामता अजाद्धी सोचन दी अजाद्धी बोलन दी अजाद्धी अपने आपनों प्रक्ट करन दी अजाद्धी अपने नुमायंदेयान चुणन दी अजाद्धी अपने उत्ते राज करन वाड़ेयां दे उत्ते हक करन दी जाद्धी जीडा राज दी काट तो का दखल अधानाधी मनुखोंधी सुतंतर ता निजी सुतंतर ता वपारेख सुतंतर ता अर्थिक सुतंतर। उनों अपफ़ के नाम दमांगे ? लिब्रलिज्म दा नाम दमांगेropri gödो इन जड़ो तो सब्सक्.. न सब्सक्राइब करांगे स्पोर्टर्स ओफ लिबरलिजम उदारवाद देश मर्थक बचे मैं करन तो पहला तान जुरूर दस्तांगी कि जो उदारवाद देश मर्थक है एक जदो ता तुसी प्लस टू करोंगे प्लस टू दे विच्चे तो अनू सरफ दे नाम आने बटे कि उदार वाद देश मर्थकां दे नाम दसो कई बचे मैंनू फोन कारके भी पुछ देने मैं कोस्चन अंसर दसो जी केड़े कोस्चन आन दे बच्चे कोस्चन ने लेसं दे विच्चों ही आना है मैं आज तक कदे अपने बच्चे अनू कोस्चन ने कराए ना वान मार्क ना टू मार्क ना फोर मार्क मैं कदे नी करवाया जे तक मैं अपने बच्चे अनू हमेशा लेसं नी करानी है और लेसं दे विच्चों ही कोस्चन बंदेने कोस्चन के ते बारों नी आन दे बच्चे तो यह तो अनू वैसे में तो अंदास नहीं है कि तो अनू उधारवाद यह हो सकता है कि तो अनू दो नमबर दा कोश्चन आजे उधारवाद दे समर्थका दे नाम लिखते नहीं है नाम सिर्फ याद रखड़े है पट जो साधिया हायर क्लासेज ने बी ए कर रहे ने बच् इंट्येजेंटव बाचियां दे लई मैं इस स्लाइड त्यार किती है कि तो अनू पता होए के और वादए किस किस समर्थक ने कितो जरम होया wizard किस किस समर्थक ने की की गाल किती है सब तो दसीति पहले गाल करांगे तो सब तो पहले नामाद दे सुक्रावत स्कृर्टीज सुकराइब युनान दे बहुत वड़े दार्शनिदिकोएँ ने बड़े तर्मी-कर्मी बन देसं इनाने साच्च दे लई साच्च दा पल्ला फड़ेया अते साच्च दे लई अपनी जानवी देती इनाने religious freedom दिगाल किती है ता अर्मी का जादी दिगाल किती है ठीक है अजादी है इना ने ता रमदे नाम दे उते अजादी मंगी अते ता रमदे अजादी दे करके ही अपनी जान भी गवाई अजादी था अजादी है सुतंतरता था सुतंतरता ही है दूसरा नाम असी लेने Aristotle Plato अरस्तु अरस्तु याद आ गया प्लस वान चाशी की किता सी राजनिती शाश्तर देपिता माफादर ओप पुलिटिकल साइंस अरस्तु Aristotle अरस्तु जी ने वी उदारवाद दी गाल किती किस तरी के दराल उन्हाने एक्वैलिटी आफ जैंडर दी गाल किती क्वैलिटी ऑफ जैंडर मैंने लिंग दी समानता पुर्षा आते इस्तरियां दी समानता एना होए पुर्षानु वद्द पे मिले लेडीज नो काट मिले एक वेतन मज़़ूर जे एक आदमी मज़़ूर है उन्हों ज़ादा और अपत्य अननल देखिए उदारवाद जड़ियां जड़ा नहीं जड़ा में शुरुआत है उतकरीवन युनान देई ना दार्षनिका तो मन्नी ज़ंदी है युनान और अपने राजनिती शाष्तर दा जड़ा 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 है याद आगया तो आनू नाल प्लस वन भी अपने रिवाइज कर लेया करो उस तो अग ऐसी गाल करांगे विद्वान जॉन लॉक जॉन लॉक विद्वान दा नाम है स्पोर्टर दा नाम ने अगेस्ट डिक्टेटर्शिप फेवर पॉपुलर सॉबरेंटी जॉन लॉक जी ने की थेरी दिती है उनना ने अगेस्ट डिक्टेटर्शिप डिक्टेट लोकां दे हत्विच प्रभुसता, सहर्मन प्यारी प्रभुसता, प्रभुसता मेंज शक्ती, कि शक्ती की दे हत्विच होनी चाहिए दिये, सारे लोकां दे हत्विच होनी चाहिए, डिक्टेटरशिप मेंने किसे इक बंदे दे हत्विच नहीं होनी चाहिए दी, यह तो किसने दिती ए बच्चे क्योंकि मैंनु याद है मैं भी जदो लेक्चरार बढ़न दे लें इंटर्व्यू दिती सी उस तो बाद भी एक दो एवार्ड दे लें इंटर्व्यू दिती ता इंटर्व्यू उना ने सानु थेरी जना रेलेटेड कोस्चिन्स पुछे ने सीबिएसी दे विच्ची दा सरी के इनना सिद्धी उदारवाधि ने किती तो धी उससे त्रिक्विड़ेणे टी साइस पढ़ोंगे तुसी हजारा ही वार रूसो दा नाम देखोंगे बहुत वड़े विद्वान होए ने रूसो इन्हाने थेरी दिती है लिबर्टी इक्वैलिटी एंड फ्रेटर्निटी वेरी वेरी इंपोर्टेंट थेरी लिबर्टी मैंने सुतंतरता समांता अते उदे विच ए तिन्नों अखर तो नुव्याद है ए बिल्कुल तिन्नों अखर आंदेने के पारदे नागरिकानू सुतंतरता देनी है समांता देनी है अते पाइचारा पाइचारा बच्चे कदो होंदा है समाज विच पाइचारा ओदो ही होएगा जदो सारे लोग बराब ब्राबर अजादी मिलेगी सब नू ब्राबर अधिकार बिलनगे सब दे ब्राबर करता होंगे हरेक व्यक्ति दे विकास दे लई उस बंदे नू वदन दा मौका देता जावेगा तां सारे राल मिलके रहनगे ताहीं पाई चारा बन सकदा है सो ए थेरी सानू रूसो जी ने दिती और ए तिन्नों अखर तुसी देखो उदारवाद विचाउंदे ने उदारवाद सुतंतरता दिवी गाल करदा है उदारवाद समानता दिवी गाल करदा है अते उदारवाद सारे लोका दे पले अते पाई चारे दिवी गाल करदा है अगले साधे विद्वान ने मॉन्टेस्क्यू जाब बीदे विच्वी तुसी नाम लिख सकते हों मॉन्टेस्क्यू मॉन्टेस्क्यू जी ने बहुत बड़ी थेरी दिती